बीजेपी ने यूपी उपचुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है। बीजेपी ने सात उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया है। बीजेपी की लिस्ट के अनुसार कुंदरकी से रामवीर सिंह ठाकुर चुनावी मैदान में उतर गए हैं। गाजियाबाद सदर से संजीव शर्मा को प्रत्याशी बनाया गया है। वहीं खैर से सुरेंद्र दिलेर चुनाव लड़ेंगे। गाजियाबाद और खैर में बीजेपी काफी मजबूत मानी जाती है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव के इस्तीफे से खाली हुई करहल सीट से अनुजेश यादव को उम्मीदवार बनाया गया है। सपा ने यहां पर पूर्व सांसद तेज प्रताप यादव को टिकट दिया है। वहीं फूलपुर से दीपक पटेल बीजेपी के उम्मीदवार बनाए गए हैं। कटेहरी सीट से धर्मराज निषाद को टिकट थमाया गया है। मझवां से सुचिस्मिता मौर्य बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ेंगी। कटेहरी से धर्मराज निषाद बसपाई मूल से हैं। तीन बार बसपा से विधायक और बसपा सरकार में मंत्री भी रहे हैं। 2022 से पहले बीजेपी में आए, चुनाव लड़े और हार गए। बीजेपी ने इन्हें फिर से मौका दिया है। वहीं मझवां से सुचिस्मिता मौर्य बीजेपी से विधायक रही हैं। 2022 में सीट निषाद पार्टी को दे दी गई थी। इस बार मझवां से बीजेपी अपनी पार्टी की पूर्व विधायक को लड़ा रही हैं। वहीं अलीगढ़ की खैर सीट से सुरेंद्र दिलेर पूर्व बीजेपी सांसद राजवीर दिलेर के बेटे हैं। वहीं बीजेपी ने करहल से समाजवादी पार्टी नेता और आजमगढ़ से सांसद धर्मेंद्र यादव के सगे बहनोई अनुजेश यादव को अपना प्रत्याशी बनाया है। बीजेपी की सहयोगी पार्टी निषाद पार्टी भी इस उपचुनाव में दो सीटें मांग रही है, लेकिन जो सूची आई है उससे साफ है कि निषाद पार्टी को कोई सीट नहीं दी गई है। पिछली बार कटेहरी की सीट पर निषाद पार्टी का उम्मीदवार लड़ा था। इसके अलावा निषाद पार्टी के उम्मीदवार को भाजपा ने मझवां की सीट पर अपने सिंबल पर लड़ाया था। इसी आधार पर संजय निषाद दोनों सीटें इस उपचुनाव में मांग रहे थे। जिन सीटों पर उपचुनाव होना है उनमें बीजेपी के लिए कई चुनौतियां हैं। अखिलेश यादव की करहल के बाद दूसरे नंबर पर बीजेपी के लिए मुश्किल सीट है मुरादाबाद की कुंदरकी। कुंदरकी में 2022 के विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के जियाउर रहमान विधायक बने थे। लोकसभा चुनाव में वे संभल सीट से सांसद चुने गए हैं। कुंदरकी विधानसभा पर बीजेपी को केवल एक बार उन्नीस सौ तिरानवे में सफलता मिली थी। इस विधानसभा में मुस्लिम वोट करीब पैंसठ फीसदी और हिंदू वोट पैंतीस फीसदी हैं। इसके अलावा कानपुर की सीसामऊ सीट समाजवादी पार्टी के विधायक इरफान सोलंकी के सजायाफ्ता होने से खाली हुई है। ये समाजवादी पार्टी की मजबूत सीटों में से एक है, जहां इस बार सपा इरफान सोलंकी के परिवार से किसी को टिकट दे सकती है। वहीं इरफान के साथ लोगों की सहानुभूति भी दिखाई देती है। ऐसे में ये सीट बीजेपी के लिए मुश्किल सीटों में से एक है। दरअसल यूपी की 10 सीटों पर उपचुनाव होना था। उनमें मैनपुरी की करहल, कानपुर की सीसामऊ, प्रयागराज की फूलपुर, अंबेडकर नगर की कटेहरी, मिर्जापुर की मझवां, अयोध्या की मिल्कीपुर, गाजियाबाद की सदर, अलीगढ़ की खैर, मुजफ्फरनगर की मीरापुर और मुरादाबाद की कुंदरकी सीट शामिल हैं। हालांकि अभी सिर्फ 9 सीटों पर उपचुनाव घोषित हुए हैं। मिल्कीपुर सीट पर तारीख का ऐलान अभी नहीं हुआ है।